हेलो फ्रेंड, आपके सामने एक और क्वेश्चंस लेकर आ गए हैं और ये क्वेश्चंस को हम थोड़ा ध्यान से देख लेते हैं। देखिए, एक क्वेश्चंस जो दिया हुआ है ना, इस क्वेश्चन को भी कर लेते हैं। अब क्वेश्चन क्या दिया हुआ है वो थोड़ा सा समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। बोला है देखो, for an AP 21, 42, 63, 84 dot dot dot, फिर बाद में डैश करके बोला डैश टर्म इज 210। अब डैश टर्म मतलब मान लेते हैं कि ए एन ही क्या है, 210 है, ठीक है। अब इस वाले एपी में देखोगे तो ए आपको दिख रहा है 21, ठीक है। और अगर चाहे तो डी निकाल सकते हैं। देखिए 42 माइनस 21 करेंगे तो आ गया 21, डी भी मिल गया, ठीक है, ए और डी मिल गया और ए एन भी मिल गया, तो ए एन का फॉर्मूला लगा दो और एनथ ही फटा करना, एनथ टर्म पता करना है तो एन पता करना है, तो ए एन का फॉर्मूला लगाएँगे। ए एन इक्वल टू क्या होता है, A plus N minus one into D. अब ए एन में यहाँ पे लग दिए 210 और ए की value 21 plus N minus one और डी की वैल्यू कितनी है, 21 ही है। चलिए ये 21 जो है इस तरफ आएगा तो माइनस होगा, तो टू ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी वन, ठीक है, प्लस है तो इधर आएगा माइनस हो जाएगा। यहाँ क्या बचा, n minus one into twenty one. अब ये ट्वेंटी वन माइनस करो, देखो टेन में से वन गया नाइन, यहाँ वन की जगह पे ये जीरो हो गया तो जीरो में से नहीं जाएगा तो एक इधर से लेगा टेन होगा, टेन में से टू गया एट हो गया और यहाँ बचा वन, वन एटी नाइन बचा और यहाँ बचा एन माइनस वन। और ये जो ट्वेंटी वन मल्टीपल है वो इधर क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। अब डिवाइड करने पे क्या आ रहा है वो लिख लेते हैं। देखिए ट्वेंटी वन डिवाइड करना है, सॉरी, अब ट्वेंटी वन का टेबल में इसको अगर डिवाइड करेंगे तो कितनी बार में जाएगा ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। थोड़ा सा अगर ध्यान देंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है। अब देखिए 29 का अगर मैं टेबल पढ़ूं तो 9 बार में आएगा, ठीक है, 29 9 जा, तो यहाँ से अगर ये कट कर देते हैं तो यहाँ पे आ गया यह 9, तो मतलब 9 equal to N minus one, minus one इधर आया तो एन की वैल्यू क्या हो गया, 10 हो जाएगा, मतलब टेंथ टर्म। यहाँ पर बी ऑप्शन इधर राइट आंसर। इसी तरीके से आप हमारे क्वेश्चन देखते रहिए। एपी से रिलेटेड क्वेश्चन अभी सीरीज चल रहा है, टोटल 100 क्वेश्चन है, तो देखते रहिए और अपने आप को बेस्ट बनाते रहिए। धन्यवाद।